तो धीरे धीरे इस जर्णी में हम आगे बढ़ते जा रहे हैं हम बने वाले हैं HR या फिर अभी हम देख देख के session अब बोर हो चुके हैं यह सोच रहे हैं कि इसका introductory session कहा है कहीं से हमें पता चल जाए कि कुछ ऐसी 10, 12, 20, 15 और 50 terms हैं जो कि HR में use होती हैं और बस हमारा काम हो जाएं हम वो ही terms कंजूसी से पढ़के चले जाएं और हम बन जाएं HR अगर ऐसी कंजूसी के बारे में सोच रहे हैं तो यह जो गलत फेमी है कंजूसी वाली कि आप थोड़ी सी terms के बारे में जान कर HR बन जाएंगे आप इंटर्व्यू क्राक कर लेंगे तो यह गलत फेमी तो मैं आज दूर करूंगे लेकिन हां इसके साथ साथ यह टर्म्स वाला जमेला है न इसको भी मैं आज सॉल्फ करूंगी तो अगर हैं इंट्रेस्टिट सॉल्फ करने में तो हेलो एप्रवान इस सुगंधा और वाचिंग रेडी तो गेट अपडेट और येस वेल्कम बाक तो मैं चैनल और आज आगया है यह मोस्ट रिक्वेस्टिट सेशन यह बहुत पार मुझ से रिक्वेस्ट किया गया है कि भाई HR की कुछ 10, 20, 50 टर्म्स एक ही सेशन में बता दीज़ें तारा काम एक सेशन में हो जाए 300-400 सेशन आपके कौन देखेगा इतनी सारी प्लेलिस्ट की कहानी आपने डिस्रिप्शन बॉक्स में खोली हुई है उसको कौन खोल के देखेगा क्यूंकि हम हैं आलसी बच्चे या फिर हैं हम जाब सीकल्स या फिर हम जाब भी कर रहे हैं लेकिन इतनी कहानी देखने में हम इंट्रेस्टेड नहीं है तो ठीक है नहीं देखनी है उतनी कहानी तो मत देखिए आपको जब loss होगा तो आपको खुछ समझ में आएगा कि भई वो playlist देखनी जरूरी है और फिर आप देखें खुछ से सारे sessions क्योंकि detail में चीज़े पढ़नी जरूरी है अगर हमें किसी भी चीज़ में आगे बढ़ना है हम अपना career future आगे देखते हैं हम अपनी जो living है cost of living है जो हम अपना future life देखते हैं उसकी earning हम एक HR profile से देखते हैं तो उसके बारे में सारी चीज़े जाननी जरूरी है otherwise हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे कहीं ना कहीं रुक जर कहीं तो ऐसी terms होंगी जिनके बारे में हमें थोड़ा थोड़ा पता चल जाए जिससे के हमें ये तो पता चले कि HR में ऐसी कौन सी terms है जो use होती है और उन terms पे अगर हम किसी भी term पे देखना चाहते हैं complete session तो वो हम आपके channel पे देख लेगे तो अगर ऐसी कहानी है और ऐसा promise कर रहे हैं तो चलिए इस session को start कर लेते हैं क्योंकि मैं लाओंगी ये कुछ around 5-6 sessions आएंगे एक session में तो सारे terms पूरी नहीं हो सकती है आज मैंने क्योंकि इतनी कहानी बताई है तो आज मैं बताऊंगी कुछ पिल्कुल basic 5 terms yes अगर आपने अभी-भी मुझे सुनना शुरू क कर रहे हैं और HR में आपका interest है या आप एक job seeker अभी कुछ नहीं पता है आप अभी-भी सोच रहे हैं के career बनाना भी है नहीं है आप BBA में हैं MBA में हैं तो भी ये सारी terms अगर आप जानेंगे तो आपके लिए बहुत beneficial होंगी इन सभी terms पे proper sessions बने हुए channel पे तो अगर आपक कोई session नहीं मलता है तो आप मुझसे पूछ भी सकते हैं मैं बता दूँगी चलिए तो start करते हैं basic से सबसे पहली कहानी तो भईया HR HR करती रहती हो है क्या ये what is HR या फिर हम कह सकते है HRM क्या है आप मुझे ये बता दूँग तो चलिए इसकी full form से चलते हैं और ये HR HR क्या है human resource या फिर HRM क्या है human resource management human resource या फिर human resource management human हम human being है resource अभी बताऊंगी क्यों कह रहे है management management क्या है किसी भी चिसको manage करना अब हम किसे manage कर रहे है human being को manage कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं वो जो बीच वाली term है वो resource है आप resource है मैं किसी भी human being को manage करने नहीं लग जाओंगी मेरे आसपास जट्थे भी human being है अगर मैं हर किसी को manage करने लग जाओंगे तो वो क्या कहेंगे अभे तु अपना काम दे मुझे क्या कह रही है अगर मैं हर human being को अपने आसपास manage करने लग जाओं तो क्या वो मेरी बात सुनेगा कोई भी नहीं सुनेगा वो तभी सुनेगा जब वो मेरा resource होगा resource क्या चीज है resource वो है जो मेरे किसी काम को fulfill कर रहा है उसमें लगा वो मेरा कोई काम कर रहा है तो वो मेरा resource है वो मेरा कोई काम fulfill कर रहा है अब इसको समझते हैं थोड़ी सी और upper language में human resource management मतलब अब मैं एक company हूँ मैं एक employer हूँ और मैंने किसी employee को अपने किसी काम के लिए hire करा किसी person को मैं बुला कर लेकर आई कि भाई मैं आपको salary दे दूँगी 5000,000,000,000,000,000,000,000 मेरा ये वाला आप काम कर दो आप है human being आप बन गए मेरे resource क्योंकि आप मेरा कोई काम करने वाले है और मैं आपको manage करूंगी मतलब मैं किसी से भी manage करवाऊंगी मैं आपको manage करूंगी manage क्या करूंगी आपका आप मेरे याँ आए हैं आपके मैं कुछ documents लोंगी पहले तो मैं आपका interview लोंगी फिर उसके बाद मैं आपकी documents लूँगी, आपको एक space दूँगी काम करने के लिए, कि हाँ, उसके एंशॉर करूँगी कि वो जो space है, वहाँ पे कोई ऐसी चीज ना हो, वो गंदी ना हो, खराब ना हो, डिर्टी ना हो, वहाँ पे सारी facilities available हो, वहाँ पे lights proper available हो, एसा ना हो, कि current डा रहा हो, राइट, यह मैं आपको basic आपको समझा रहे हूँ, okay, so मैं आपको manage कर रहे हूं, उसके बाद पूरा महिना हो जाएगा, मैं आपको salary दूँगी, salary के उपर आप तहेंगे, बही काम तो बहुत अच्छा हुआ मैं इस बार, तो मैं आपको कुछ increments दे सकती हूँ, कुछ bonus दे सकती हूँ, okay, obviously first month नहीं मिलेंगे, उनके procedures हैं, वो सब हम discuss करेंगे, लेकिन यह just मैं example के लिए बता रही हूँ, कि यह है, तो अब मैं आपको manage कर रही हूँ, basically, एक employer ने किसी employee को अपने इहां appoint किया, right, और उसके बाद, क्यूंकि वो हमारा काम कर रहा है, वो हमारे लिए एक resource है, हमारा काम फुल्फिल करने के लिए, वो एक resource है, okay, so, अब मैं उसको manage करूँगी, okay, so this is human resource management, अब obviously, मैं एक company हूँ, मतलब मैं एक employer हूँ, तो मैं खुद नहीं करूँगी, मैंने इसके लिए एक person को employee किया, वो है HR professional, मतलब human resource professional, अब human resource professional को मैं कोई भी designation दे सकती हूँ, मैं उसे खाली HR बोल सकती हूँ, मैं उसे HR executive बोल सकती हूँ, मैं उसे HR assistant बोल सकती हूँ, HR recruiter बोल सकती हूँ, okay, ये सारा काम हो गया, मतलब जो मैंने employee को hire करा, वो वाला काम भी मैं एक HR को ही दे सकती हूँ, तो वो human resource professional हो जाएगा, सारा काम जो employee का है, वो एक HR करेगा, okay, so आप समझ गए HR कौन है, human resource management क्या है, HR professional कौन है, ये बिल्कुल simple है, ये मैंने कहीं कोई definition नहीं, जो actually HR का काम है, मैंने वो बताया है, I hope so, ये आपको clear हूआ होगा, next आता है second, जो कि है recruitment, अब मैंने आपको बताया कि मैंने किसी को employee किया, अब एक employee तो मैंने employee कर लिया, अब क्या होगा, मेरा काम बढ़ रहा है, right, अब मेरा काम बढ़ रहा है, मैं ढूडनी पा रही हूँ उनोगों को, भी मैं कैसे करूँ, कैसे करूँ, अभी HR को मैंने point कर दिया, अब वो कह रहा है कि आपने मुझसे कहा है, 50 लोग को हायर करो, 100 लोग को हायर करो, 500 लोग को हायर करो, आपको तो इतना काम बढ़ गया, अब कैसे करा जाए, कैसे employees को हायर किया जाए, तो ये है recruitment, recruit करना, appoint करना अपने हाँ, मेरे हाँ, 100 लोग, 50 लोग की जरूरत है, जरूरत का meaning vacancy है, खाली है जगा, मतलब मुझे चहीं है इतने सारे लोग, मेरी company में लोग चहीं है, तो मैं क्या कर रही हूँ, मैंने HR को instructions दिये, कि भाई मुझे 500 लोग चहीं है, मुझे 100 लोग चहीं है, 50 लोग चहीं है, तो यह जो मुझे recruitment करना है, जो जो vacancy है, जो fill करनी है 50-100 लोगों की, that is called as recruitment, अपने हाँ vacancies fill करना, filling of vacancies, hiring of employees at right place, right time, यह है हमारा recruitment, बिलकुल simple तरीके से समझा रही हूँ, कोई English की definitions नहीं है, कोई भी tough चीज नहीं है, अब इसी के साथ आजाएगी हमारी third term, अब आपको समझ में आने लगा होगा, कि यह किस level पर जा रहा है, recruitment process, अब यह अपने आप में एक चीज तो नहीं है, यह इसके लिए लगेगा, बहुत कुछ, बहुत सारे efforts लगेंगी, कि बहुत सारी चीजज रा करनी पड़ेंगी, बहुत सारी चीज़ नहीं है, बहुत सारे लोग हमें हायर करने हैं, तो अब इसके लिए तो बहुत सारा हमें काम करना पड़ेगा, पहले तो अब क्या करा आपने, आपने पहले 5-10 लोग हायर कर लिए, किसी manager level positions पर hire कर लिए, अब वो कहरें, मैं तो कुछ काम नहीं करूँगा, मेरे तो नीचे लोग चाहिए, बहुत सारे जोड़ते जोड़ते हमने 5-5-10-10 लोग तो किस तरह से hire कर लिए, अब क्योंकि वो कहरें, मेरे अंदर मुझे 2-2 लोग नीचे भी चाहिए, तो अब वो identification of job vacancy सबसे पहला, सबसे पहला new vacancy arise हुई है, ठीक है, हमने एक employee रखना है, ये new vacancy हो गई, अब वो employee ने 5 महीने काम करा है, वो चला गया, left हो गया, transfer हो गया, resignation हो गया, अब क्या हुआ, अब फिर identification of job vacancy due to transfer, due to resignation हो गया, ठीक है, सबसे पहला point ही चल रहा है, भी recruitment process का, identification of job vacancy ठीक है, मुझे पता चल गई vacancy, लेकिन अब मेरे पास ये problem है, कि आपने मुझे designation तो बता दी, अब मुझे ये नहीं समझ महारा कि उस आदमी में क्या qualities हो, तो आप मुझे कुछ बताओगे ना, मतलब HR पूछ रहा है, manager से, company से, कि मुझे ये तो बताओ, मैं किस type का आदमी हायर करूँ, मतलब क्या चाहिए आपको, उसके अंबर क्या qualification होनी चाहिए, क्या skills होनी चाहिए, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, भई job description define करे जाएंगे, right, job description बनाए जाएंगे, job specification बनाए जाएंगे, job description सीधी सी बात हो गई, क्या चीज, job description, job description में क्या क्या लिखा मेरी drafting अच्छी नहीं है, तो में draft कर दो, क्योंकि HR की drafting अच्छी है, HR की communication skills अच्छी है, तो वो बैट की draft कर देगा, लेकिन आप मुझे बता होगे ना, तो यह हो गया मेरा second process, okay, यह है हमारा recruitment process, अब उसके बाद मुझे ढूंडना है, अब मैं क्या करूंगी, कैसे ढूंड right, तो अब कैसे करूं, अब मैंने, फिर मुझे करनी पड़ेगी job posting, अब मुझे करनी पड़ेगी sourcing, यहां आई, मेरा word sourcing, okay, यह है sourcing, sourcing क्या, ढूंड रही हूं है, employees को, जो मुझे चाहिए है, जो desired candidate profile, उसे मैं ढूंड रही हूं, अब मेरे पास क्या-क्या sources है, advertisement निकाल ठीक है, ठीक है, पॉर्टल, जॉब पॉर्टल, कोले, नेट खोला, आए, कुछ साइट तिकी, इस पर डाल देती हूं, इस पर बहुत लोगों ने रिज्यू में डाले हूए, यहां पर मैं job posting डाल देती हूं, okay, so मैंने यहां डाल दी, इन सब में सेशन पने हूँ है, especially job description पे भी बना हुआ है, sourcing पे बना हुआ है, आप चैनल पे चेक कर सकते हैं, मैं बिलकुल simple तरीके से आपको समझा रहे हूं, कि actual में क्या होता है, okay, sourcing हो गई, अब मेरे पास बहुत सारे CV आ गए, मैंने sourcing कर दी थी, अब मेरे पास तो 500,000 आ गई, मेरे पास तो 500,000 आ गई, अब मैं कैसे सबको बुला लूं क्या, नहीं, अब मैं बाठी उसे छांटने, yes, actually, जो word use होता है, वो छांटना ही है, sourcing करना, that is called as screening, right, screening of candidates, screening पर भी एक session बना हुआ है, वो भी आप चेक कर सकते, screen कर लिया, मैं अब देखने बाठी सारे CVs, कि कौन-कौन से ऐसे CVs है, तो मुझे ऐसे लगे कि नहीं, दोसों का तो interview लेना पड़ेगा 50 के लिए, right, मतलब कोई भी figure हो सकती है, okay, so, यहां मैंने क्या कर ली, shortlisting कर ली, इस level तक की shortlisting कर ली, यह होता है shortlisting of candidates, okay, मैंने managers को भी दिखा लिया, managers ने भी देख लिया, okay, उसके बाद आगया हमारा conducting interviews, अब यह face-to-face, virtual, telephonic, कुछ भी हो सकते हैं, okay, screening के time पे मैंने कुछ लोगों को call भी लगा ली थी, तब ही मैं shortlist भी कर पाई कि बात वात कैसा कर रहे है, रेception पे customer care में, reception पे लोग चाहिए, तो वो अच्छे बात करने वाले होने चाहिए, खाली यह तो है नहीं कि हां graduate दे करना है, उन्हें confirmation उन से मांगनी है, लेकिन background verification तो यार मैं बार चेक कर लूँ, करूँ या नहीं करूँ, background verification, reference check तो चेक कर लूँ, जो मुझे छापके आप देके गए हो, जो आप मुझे submit करके गए हो mark sheet है, वो सच में है भी genuine या नहीं, आपने तो सुने है, इतने fake scam होरे ह तो हो तो मुझे check करनी बनती है, अगर आप कह रहे हो, जी मैं तो इतनी इतनी organization में काम करके आए हूँ, एक बार तो मैं call लगा लूँ, एक बार तो mail करके, मैं background verification का form send कर दूँ किसी को, और check कर लूँ, कि हाँ, background ठीक है, नहीं है, reference check कर लूँ, ओके, ये हो गया हमारा background and verification check अब उसके बाद भाया सब कुछ ठीक है, अब हमने selection कर लिया, select कर लिये भाया, ये list निकल गई, अब मुझे करना है offer letter issue, right, offer letter issue करा, और वहां से confirmation भी आ गई है, हमारा recruitment process चल रहा है, okay, बिल्कुल simple language में, और अब उसके बाद कहानी आ गई हमारी, किस की, अब आ गई हमारी employee आ गया है, अब हम उसका orientation कर रहे हैं, और onboarding कर रहे हैं, मतलब उसका welcome कर रहे हैं, उसे introduce करा रहे हैं, मतलब इसमें अभी और बहुत सारी बीच-बीच में छुट-चीज़ें जो मैंने skip कर दी है, मैं मोटे तो और आपको process बता रही हूं, right, इन सब के sessions पेने में आप चेक क जाती है, तो यह term है hiring, hiring का मतलब क्या होता है, hiring का मतलब होता है, appointing, appoint करना, okay, अपने under employees को appoint करना, hire करना, recruit करना, यह recruit और hiring जो है, यह एक साथ words use होते हैं, बहुत-बार similar, तो hiring होता है, किसी भी employee को अपने employee करना, appoint करना, right, next, last आ जोएगा, fifth, क्योंकि आज जी बहुत सारे points हो गए है, तो fifth, last record, discuss कर लेते हैं, तो fifth है हमारा sourcing, इसको मैं especially अलग से बता रही हूँ कि यह अलग से term है, आप इस पे मेरे कई sessions पहने हो है, उनको check कर लें, हम कैसे-कैसे sourcing कर सकते हैं, sourcing के बहुत सारे methods होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, सबसे पहले newspaper, advertisement हो सकते है, job portals हो सकते हैं, social media platforms हो सकते हैं, insta, twitter, आपका youtube channel भी बहुत अच्छा source हो सकता है, मैं यहां पे प्रमोट करूँ के हाँ, जिसमें jobs निकले हुई है, और आप कैसे facebook हो सकता है, whatsapp भी groups हो सकते है, telegram channel हो सकता है, तो social media एक बहुत बढ़ा source होता है, तो यह है हमारा sourcing, sourcing basically आप ज time में professional site है, वहां पे बहुत सारे CVS available होते हैं, बहुत सारे CVS available का मीनिंग यह नहीं है, मितलब बहुत सारे job seekers है, candidates है, जो कि already भी job कर रहे हैं, employees है, वो अपने आपको register करते हैं, login करते हैं वहां पे, और उनके profiles होते हैं, और आपकी postings वो view करेंगे, तो apply भी कर सकते हैं, right, क यह हो गई मेरी तरफ से 5 terms आज की, आज हम discuss करेंगे उसके बाद की कहानी और वो है 6th screening, right, अब आप देख रहे हैं कि जो आपका एक recruitment process होता है, वो भी मैं finish out करती जा रही हूं इसके साथ, तो आज है screening, screening पर मैं एक already बहुत ही बड़ा session बना चुकी हूँ, जो कि आप देख सकते हैं, channel पर, right, recruiter के, HR recruiter के आपको playlist में मिल जाएगा, नहीं मिलता है तो बताएं, okay, लेकिन अब यहाँ पर मैं बता देती हूँ, आपको बिल्कुल सीधी तरीके से वही screening क्या होती है, हम sourcing तक आ गय थे, हमने बहुत सारे CVS बगएरा ढूंड के अपने पास रख लिये मतलब अगर आप normal किसी small organization के लिए कर रहे हैं, तो चलिए 50-200 होंगे, okay, तो इतना सारा बल्क हो गया है, अब उसे हमें चाटना है, basically screening होती है हमारी चाटना, देखना उसे कि इसमें से कौन सा suitable candidate हो सकता है, मतलब अभी बहुत सारे आगे stages आएंगी जिसमें हमें फिल्टर कर होगा candidate को, लेकिन एक बार CV से, resume से चेक तो कर ले, कि कौन सा candidate ऐसा है, जो हमारे skills and all उसके आस पास है, okay, so अब हम क्या करेंगे, normally जो कहा जाता है कि screening के time, जो एक HR है, वो 6 second या 10 second देता है, resume को, now ये जो myth है ना, जो हर किसी ने फिला रखा है, हर कोई केते कि बस इतने second दि नहीं है, और ये हर जगे apply cable नहीं है, सबसे बड़ी चीज, अगर आप large organization की बात करेंगे, जहां daily हजारो CV आते हैं, वहां में कह सकती हूं कि हाँ, वहां क्यूंकि हजारो CV आ रहे हैं, एक graduation की post निकली, और सारे graduation के ही candidate supply कर रहे हैं, और same ही qualification है, almost same ही सारी चीज़े हैं, तो certifications है, internships है, तो हाँ, चलो, इसको filter कर लिया और उको हटा दिया, लेकिन अगर mid size organization, small size organization है, तो small size organization में 50, 200,000 लोग ही बस काम कर रहे हैं, तो वहां क्या है, वहां मेरे पस time है, ये देखने का कि मेरे जो एक भी employee आ रहा है, जो बहुत अच्छ से filter करूं, ऐसे नहीं है, कि हाँ मेरे पस time नहीं है, मेरे पस CVS ही आए, कितने 50, 100 CVS आए, उसको भी मैं सिफ 6 second में करके मैंने खतम कर रहा, फिर मैंने काम ही क्या खरा, HR के बास तो वहां इतना काम ही नहीं है, तो आपको CV बहुत अच्छ से देखना होगा, तो हमें ये नहीं सोचना है कि मैं तो सिर्फ एक organization में जाते हैं, हमें as an HR सोचना है, यहां पर हमें as a candidate नहीं सोचना, जब हम से कहा जाता है कि आप अपना ऐसा बनाओ, दो पेज का बनाओ, single pager बनाओ, because HR के पस time नहीं होता, तो वो क्या करता है कि वो बस इतना सा देख पे छोड़ देता है, ये हर चगे applicable नहीं है, और HR ब अपस के लिए रखा है कि वो शॉट लिस्टिंग अच्छे से सारी चिज़े देख के करें, okay, so आपको screening के time में क्या क्या चीज़े देखनी है, जो कि हमारी, मैंने, जो separate session बनाए हूँ, ऐसका उसमें सारी चिज़े दी हुई है, आप प्लीज उसको ज़रूर देखें, because वह पता हो, मैं बिलकुल ध्यान हो, रटी हो, कि भई, क्या qualification होने चाहिए, क्या मुझे skills ट्राइए, क्या internship होनी चाहिए, उसके पास, क्या training period होना चाहिए, उसका, क्या क्या चीज़े उसे आने चाहिए, because वो normally first page पे ही होगा, as सब हर कोई resume आज देखकर ही बनाता है, तो normally वो आपको first page पे ही सारी चीज़े मिल जाएगी, अगर वो two pager भी है, experience के case में, obviously, थोड़ा सा बड़ा होगा आपका CV, तो वहाँ आप पीछे जा सकते हैं, otherwise, अगर experienced है, तो आपको work experience सबसे पहले देखना हो, जो work experience है, उसमें जितने भी points उसमें mention करें, वो आपके work है, उसे match ह हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, ओके, ये चीज़े आपको देखनी है, बहुत जरूरी है, अगर वो match नहीं हो रही है, तो फिर हमी next आना है की skills पे, okay, कि उसके पास वो skills है या नहीं है, नहीं तो आप कैसे select करेंगे, और फिर qualification पे भी, कि हो सबता है, कि उसने जो qualification ली, उसक हम screening कर रहे हैं, तो क्या होगा कि, yes, our next is, बहुत important आईगी, कि खाली हम एक review में देखकर screening नहीं कर सकते हैं, हमें चाहिए कि यार, candidate ठीक ठाक लग रहे है, communication skills पगएर अच्री है, हम किसी customer care profile के लिए बात कर रहे हैं, अगर, तो अच्छे हैं, यार, एक बार में call लगा के द करेंगे, और हम करेंगे cold calling, okay, आप cold calling की बहुत सारी scripts आई हुए मेरे channel पर, मैंने 3-4 scripts दी हुए हैं, आपको तो please उसे check कर लें description box से, वो बहुत helpful है, कैसे की जाती है cold calling, okay, और proper उसमें English phrases हैं, कि आप क्या-क्या options से बात कर सते हैं, किसी से, अगर आप किसी candidate को call कर रहे हैं, okay, so हम एक बार बात कर लेंगे उस तरीके से और उसके बाद हम decide कर लेंगे कि नहीं आर इसने खाली चाप दिया था resume में या सेच मेर्स की communication skills अच्छी हैं, okay, so ये हो जाएगी हमारी cold calling और ये cold calling मतलब, चलिए, ये है हमारा 7th point भी, तो cold calling का मतलब है thundi calling, तो क्या ice cream का के call क करने की कोई जरूत नहीं है, cold calling का meaning होता है, thundi, मतलब इसका thund से क्या meaning है, क्यों इसे cold बोला जा रहा है, तो मैं ये वैसे कहीं written नहीं है, लेकिन मैं आपको इसको refer करना चाहूंगे कि किस तरीके से cold calling का जा रहा है, cold मतलब अभी हमारी कोई बात ही नहीं हुई है, अभी स कुछ ठंडे बस्ते में है, जिसे बूलते है, कि सब कुछ ठंडा है, अभी कुछ conversation ही start नहीं हुआ, तो ये यहां से इस तरीके से बूला जा रहा है, कि हमने ऐसे ही casual calling लगाई है, casual doesn't mean कि आप कुछ भी casual बात करने लेंगे, casual का यहां मतलब professional casual है, मतलब अभी हमारी कोई bonding start कोई connection start नहीं है, अभी हम first time call कर रहे हैं, तो ये ना सोचे कि हम ऐसी बूला था कि casual बात करने है, तो कुछ भी बात करना start करेंगे, नहीं, उसके भी मैंने basic आपको दिये हुए, कि how you have to talk, you have to be professional, you have to be polite, by talking ये नहीं कि आप HR हैं तो हां, मैं तो कैसे भी बात कर सकता हूँ, ये वाला way नहीं होना चाहिए, okay, so ये हो गई हमारी cold calling और 7th point, okay, अब next आजाता है, यसी में discuss कर लेते हैं, so 8th आजाएगा next orientation, ये भी बहुत जादा मुँचा गया, इसका वैसे एक proper session बना हुआ है, वहां से आप चेक कर सकते हैं, ये मैं बता देती हूँ, employee आ गया है हमान अब हमें उसे welcome करना है, right, so welcome कैसे करेंगे, पहले कुछ चीजे हैं, जो कि हमें उन्हें देनी होंगी, okay, वो सारी चीजे हमें उन्हें hand over करनी होंगी, मतलब obviously उसे proper place पी दिया जाएगा, proper system and location दिया जाएगा, okay, ये सारी चीजे हमारे day 1 होंगी, और it could be day 2 या day 3, मतलब 2-3 दिन तक हो सकता है, किसी जोगे आप कह देते हैं कि एक वीक का होता नहीं है, बिकाज उसके बाद वो on boarding होती है, जिसको हम इसी के बाद दिसकस करेंगे, okay, so orientation एक short term activity है, just to introduce and welcome employee, जिससे के वो comfortable feel करें यहां पे, अब ये एक आप seminar hall में, conference में, या आप inter departmental भी करा सकते है, व आप उसको introduce कराएंगे, दूसरों employee, team members से और departmental head से हो सकता है, अब नाव ये completely company पर depend करेगा, कि किस से आपको introduce कराना है, एक employee को, okay, so, ये completely उसके ऊपर base करेगा, किसी हो सकता है, कि आप बहुती चोटे level पर कर ले, हो सकता है, या थोड़े से large level पर करे, क्योंकि अगर वो employee, ऐसा important employee है, जिसका interaction बहुत जादा रहेगा, बहुत सब से, तो उन सब से मिलवाना जादा अच्छा रहेगा, उनके departmental head से मिलवाना अच्छा रहेगा, और उसमें आप, obviously employee अपने बारे में बता देगा, और और भी लोग introduce कर देगे, अपने आपको, okay, और फिर कुछ procedural चीज करना है, laptop issue करना है, और भी email ids issue होनी है, ये सारी चीज़े company based होंगी, जो जो चीज़े होती है, बहुत सारी जैसे small organization से महां ऐसा कुछ नहीं कि हाँ, system allocate पहले ही दिन होना ही है, या laptop allocate होना ही होना है, ठीक है, नहीं होना है, तो वो आपका point है, right, ये सारी चीज़े हो जाए उसके बाद होता है हमारा, इसी के बादा जगा हमारा एक ninth और वो है हमारा onboarding, now onboarding जो है, onboarding का क्या meaning है, ये actual में introduction है, obviously जो हमने welcome किया, वो हमारे onboarding का ही part होता है, orientation, जो की सिर्फ एक introduction ही है, कि हाँ भई मैंने introduce करा दिया, हमारा onboarding जो है, वो एक larger level पर है, जसमें हम focus करते है कि company में जो employee आ रहा है, new employee वो well settle हो जाए, खाली उसका hiring या उसका एक दिन का welcome important नहीं है, onboarding जो focus करता है, वो ये करता है, मेरा जो employee आया, मैं उसे proper welcome करूँ, proper settle down करा हूँ यहां company में, और जो उसके company oriented goals है, मतलब जिस purpose के लिए मैंने उसके hire किया है, long term, short term purpose के लिए, वो fulfill हो, okay, उसको हम proper system में डालें, system में जो चीज़े सिखानी है, जो trainings देनी है, वो सारी चीज़े हम करें, फिर उसको हम उसका feedback दिलें, after a week, 30 days, 60 days, 90 days plan पे, okay, supervise करें, monitor करें proper, right, so, जो हमारी orientation activity थे, आप इससे बिलकुल confused रहा हूँ, orientation activity जो थी, वो थी 1 और 2 और 3 days की, इसलिए कि ह employee आया, उसके सामने यह यह चीज़े कर दिया, उसे welcome कर दिया, introduce करा दिया, उसे चीज़े hand over कर दिया, लेकिन on boarding actually क्या है, actual में employee settle हो जाए, जिस काम के लिए हमने उसको यहां रखा है, वो सारी चीज़े हम उसके allocate कर दे, हम उसका coordination करा दे, department से, जैसे कि उसका काम start हो, उसकी training start हो, training के बाद, एक feedback system हो, 30 days पे, 60 days पे, 90 days पे, right, कि वो काम उस तरीके से सीख पा रहा है, नहीं सीख पा रहा है, जिस purpose के लिए हमने employee को join करवाया, यहां पर, वो purpose fulfill भी हो रहा है, या नहीं हो रहा है, okay, so यह एक long term perspective है, जिसमें हम, obviously, orientation को include करते हैं, कि जब हम employee का welcome ही ठी से नहीं करेंगे, उसको चीज़े allocate ही नहीं करेंगे, तो वो आगे कैसे बढ़ेगा, ठीक है, और इसके साथ ही फिर हमारी सारी चीज़े हो जाएंगे, जिसमें हम training provide कर रहे है, feedback, supervision, monitoring, employee को properly comfortable कराना, एक organization में, और यह बताना भी, और वो चीज़े provide भी करना, जिस purpose के लिए उसको join करवाया गया है, हाँ पर, yes, हम खाली employee को सिर्फ बठाने के लिए नहीं लाए है, या फिर ठीक है, अपना चल रहा है, कुछ भी चलता रहेगा, कैसे भी काम करता रहेगा, इसके लिए नहीं है, हम उसे properly settle down कराना चाहते हैं, इसलिए ये onboarding term use होती है, company culture को proper समझे, ह हमारी expectations को समझे, उसकी अपनी भी expectations fulfill हो, वो growth के लिए आया है, वो development के लिए आया है, वो भी चीज़े हो, okay, so this is called as onboarding on a whole, इसका proper session बना हुआ है, उसको ज़रूर चेक कर ले, description box से, okay, HR journalist playlist में आपको वो मिल जाएगा, now last आज आज आज़ता है, आज का और ये है payroll, या फिर हम गह सकते है payroll processing, बहुत बार ये सुनने में term आती है, जब भी हम HR के लिए apply कते है, especially journalist, executive या assistant profile के लिए, तो वहाँ पर बार आता है term payroll processing, ये बिलकुल मैं freshers point of view से बता रही हूँ, आप ये हो सकता है, आप ये तहीं कि ये तो आप कई-कई बार बता चुकी है, लेकिन मेरे पस बहुत request आईए कि terms बताएं, इस बचे से मैं ये terms बता रही हूँ, ये आपको payroll processing की proper एक playlist है, उसमें से आप चुआ के payroll के sessions देख सकते हैं, अब payroll क्या है, payroll is जो हमने employees को hire किया है, हम obviously उन्हें salary pay करेंगे, उस salary को pay करने के लिए हम उसकी कुछ details note down करेंगे, Excel में बनाएंगे, कहीं पर भी हम उसका data record करेंगे, like जैसे कि employee name, उसका designation, उसकी date of joining, उसके days, right, उसकी complete listing, उसकी salary, किते deductions हो रहे हैं, ये सारा जो compile करते हैं, इसको बूलते हैं, हम payroll, okay, और finally फिर उसकी salary बनती है, ये सारे deductions करके, okay, मतलब जतने days वो present रहा है, absence रहा, leaves है, वो सब लगा के, और उसके बाद जो amount है, amounts को proportionately करके, उसकी जो deductions होती है, PF की, ESI की, वो सब deductions करके, TDS deductions करके, जो उसकी amount बनी, वो आ गई हमारी salary, right, so, ये जो सारी हम working करते हैं, this is called as, ये जो complete listings बनाते हैं, ये है हमारा payroll और इसी को process करना, मतलब इसी को बनाना हम वोते हैं, payroll processing, now, it could be in Excel, it could be in a, software, ये कहीं पर भी बन सकती है, okay, detail के लिए आप sessions देख सकते हैं, ये बस छोटी सी जानकारी है, कि हाँ, ये term क्या होती है, जैसे कि आप used to होना start हो, कि ये terms क्या-क्या होती है, fine, so, I hope, so, ये beneficial होगा, beneficial है, तो मुझे ज़रूर बताएं, कोई specific terms देखना चाते हैं terms वाले sessions में, ये HR terms में आ रही हैं, तो कोई sessions देखना चाते हैं, specially कोई term देखना चाते हैं, तो मुझे ज़रूर बताएं, comment box में, sessions बहुत सारे pending हैं, वो सब आने वाले हैं, due to few reasons, वो थोड़े से pending भी हो गए हैं, लेकिन समाएंगे, और आपके बहुत सारे comments मेरे पास हैं, I hope so, ये session आज में जब upload कर रही हूँ, तो उसके आसपास एकार दिन में, वो सारे में solve कर दूँँगे, right, मतलब आपको में answer कर दूँँगे, comment box में, fine, so next video तक के लिए, all the very best, stay happy, stay safe, thanks for watching, bye-bye.